Hi everyone, welcome to FitFood and Health. मैं हूँ Dt.Neena Seth. तो आज मैं लेकर आई हूँ एक ऐसा स्नैक जो कम्प्लीटली न्यूट्रिशियस और हेल्दी तो है ही, साथ में ही आप इस स्नैक का इस्तेमाल बहुत तरीके से कर सकते हैं, जिसे कि मैं अभी वीडियो में बताऊंगी आपको। तो वीडियो पर आखिरी तक बने रहिएगा और ये बहुत ही न्यूट्रिशियस भी है और हेल्दी भी है और आपको बहुत पसंद आने वाला है। तो चैनल को subscribe कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस कर लीजिए, जिससे कि आपको जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ नोटिफिकेशन आ जाए। तो पहले मैं बनाकर दिखाती हूँ आपको ये टेस्टी हेल्दी स्नैक। तो आइए मेरे साथ मेरे किचन में देखते हैं ये कैसे बनता है।
तो बनाते हैं इस टेस्टी ब्रेकफास्ट को, और जिसके लिए मैंने ये एक कप दलिया सोक कर दिया था और इसके लिए पानी आपने ज़्यादा नहीं लेना है। और सोक करने के बाद मैंने इसे इस छन्नी पे रख दिया था ताकि ये इसका पूरा पानी स्क्वीज़ आउट हो जाए। और आप देख सकते हैं कि ये बहुत अच्छे से हमारा गल चुका है, बहुत अच्छे से सॉफ्ट हो चुका है। तो ये बाउल में जो पानी है इसको कर देंगे हम डिस्कार्ड और इसमें डाल देंगे ये हम दलिया को जो हमने सोक किया था। और ये कम्प्लीटली बहुत अच्छे से सॉफ्ट हो गया है। अगर आप इसे हाथ लगाएंगे तो ये बहुत अच्छे से डो में कन्वर्ट हो जाएगा। तो अब हमने यहाँ पे क्या करना है, मैंने यहाँ पे दो पोटैटो बॉयल लिए हैं और साथ में ही कोरिएंडर लीव्स लिए हैं, धनिया की पत्ती, और साथ में ही एक अनियन चॉप लिया है। और उसके साथ में मैं एक क्लोव जो गार्लिक की है वो इसमें ग्रेट कर दूंगी और ये सभी इसके टेस्ट को भी बढ़ाएंगे और आपके डाइजेशन के लिए भी बहुत अच्छे हैं। उसके साथ ही मैंने ये जिंजर और चिली का पेस्ट बनाया है जो इसे बहुत अच्छे से स्पाइस अप करेगा और इससे इसमें बहुत अच्छा स्पाइस भी आएगा और टेस्ट भी। और साथ में ही ये मैंने 50 टू 70 ग्राम जितना पनीर लिया है जिसको ग्रेट कर दिया है और साथ में ही एक कैरेट को मैंने फाइन चॉप किया है, चॉपर से आप इसे ग्रेट भी कर सकते हैं। और साथ में ही डाल दी है थोड़ी मिंट लीव्स और हींग डाल दी है। और उसके साथ ही मैंने इसमें डाल दिया है आमचूर पाउडर, भुना जीरा पाउडर, साथ में ही थोड़ा सा turmeric powder, red chilli powder, coriander powder और साथ में ही सॉल्ट जितना आपको टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। और उसके साथ में ये मैंने यूज़ किया है यहाँ पे one third cup rice flour और राइस फ्लावर से इसमें क्रिस्पीनेस आएगी और साथ में ही इसका वाटर थोड़ा सा एब्जॉर्ब हो जाएगा। तो अब हमने इस तरीके से इसका एक अच्छा सा डो बना लेना है जिससे कि हमारे कटलेट या टिक्की जो भी हम बनाने वाले हैं वो बहुत अच्छे से बन जाएं। अगर ये इसमें आपने पानी ज़्यादा डाला तो ये बिल्कुल भी नहीं बनेंगे। तो इस तरीके से मैं इनको एक टिक्की की शेप दे दे रही हूँ। तो आप देख सकते हैं ये बहुत आराम से बन रहे हैं। बस हाथों पे थोड़ा सा आपने ऑयल अप्लाई करना है। तो इस तरीके से मैं सारी टिक्की को बना लेती हूँ। और दलिया बहुत ही अच्छा होता है, इसकी न्यूट्रिशन वैल्यू बहुत अच्छी है और ये आपका देख लीजिए पराठा का भी काम करेगा और ये बच्चों को बहुत इंटरेस्टिंग भी लगेगा और बड़े भी बहुत मज़े लेके खाएंगे। तो अब हमने एक पैन में थोड़ा सा ऑयल डाल दिया है, क्योंकि इसको थोड़ा सा शैलो फ्राई करूँगी ताकि ये अंदर तक पूरे तरीके से बन जाए। और बहुत तेज़ फ्लेम नहीं रखनी है, लो मीडियम फ्लेम पे इसको हमने बैचेस में बनाना है। और इसको थोड़ी देर बाद फ्लिप आउट किया है मैंने और आप देख सकते हैं कि एक तरफ बहुत अच्छे से कलर आ गया है। और उसके साथ ही इसी तरीके से हम इसे ओकेजनली सेकंड फ्लिप कर देंगे। तो ये देखिए कम्प्लीटली दोनों तरफ से ये सिक चुका है। तो इसकी आप इस तरीके से सिकाई करेंगे और ये अंदर तक लो मीडियम गैस पे बन जाएगा। और आप देख सकते हैं कि ये कितना क्रिस्पी बना है। तो इसको अब हम निकाल लेंगे टिश्यू पेपर पे, क्योंकि हमने इसे शैलो फ्राई किया है तो एक्स्ट्रा ऑयल जो है वो टिश्यू पेपर में एब्जॉर्ब हो जाएगा। तो इस तरीके से हमने इसको निकाल लिया है और ये बहुत ही टेस्टी और क्रिस्पी है और साथ में ही इसकी न्यूट्रिशन वैल्यू बहुत अच्छी है। आप इसे बेक भी कर सकते हैं, एयर फ्राई भी कर सकते हैं। तो मैं इसको ब्रेड के साथ भी सर्व करती हूँ, बर्गर के साथ भी। तो अभी मैं इसकी एक आपको चाट बनाकर दिखा देती हूँ। तो ये काफ़ी गर्म है, मैं इसको नाइफ से ही कट कर लेती हूँ। तो आप देख सकते हैं कि अंदर तक ये बहुत अच्छे से डन हो चुका है। तो इसके ऊपर डाल दी मैंने ये इमली और खजूर की चटनी और ये टिक्की जो है आपको मार्केट से भी बेस्ट लगने वाली है। ऊपर से डाल दी मैंने ये कोरिएंडर चटनी, धनिया की चटनी और जो नॉर्मली हम घरों में बनाते हैं, और साथ में ही ग्रेटेड पनीर। आप चाहें तो इसके ऊपर और भी बहुत सारी चीज़ें डाल सकते हैं और साथ में ही मैंने इसमें अनियन डाल दिया है। तो ये बहुत ही सिंपल तरीके से हमारी बहुत अच्छी चाट बन गई है और ये टिक्कियाँ सारी बहुत ही टेम्पटिंग लग रही हैं। आप इनका कैसे भी यूज़ कर सकते हैं।
तो ये टिक्की बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और न्यूट्रिशियस है और दलिया से बनी है तो ये बहुत ही ज़्यादा हेल्दी है, क्योंकि वीट बहुत ही अच्छा होता है, प्रोटीन में रिच होता है, साथ में ही हम इसका डेली भी यूज़ करते हैं और दलिया से आप बहुत सारी रेसिपीज़ तो बना ही सकते हैं। तो दलिया का इस तरीके से एक बार इस्तेमाल ज़रूर करके देखिएगा, ये आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। तो इस टिक्की को आप बर्गर में भी लगाकर अपने बच्चों को दे सकते हैं। तो आशा करती हूँ कि आप इसे बहुत तरीके से यूज़ करेंगे और मेरे साथ पिक्चर्स ज़रूर शेयर कीजिएगा। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। और जो लोग वीडियो देखते हैं और सब्सक्राइब नहीं करते हैं उनसे मेरी गुजारिश है कि सब्सक्राइब ज़रूर किया कीजिए, क्योंकि आपका एक एक सब्सक्रिप्शन, एक एक कमेंट मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है।
तो आज के लिए बस इतना ही। चलती हूँ, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और इसी तरीके से हेल्दी हेल्दी रेसिपीज़ खाते रहिए और बनाते रहिए।